डॉलर में कमाओ, ये वर्ड आपने कई बार सुना होगा हर एक इंडस्ट्री में। और जब भी कोई एक बिगिनर, स्पेशली अगर वो थर्ड वर्ल्ड कंट्री से है जैसे कि इंडिया, वो यही सोचता है कि उसको बिजनेस फॉरेन में स्टार्ट करना है जैसे कि यूएसए में, ताकि वो डॉलर में अर्न कर सके। तो इस वीडियो में मैं आपको global selling किस तरह कर सकते हैं अमेजॉन यूएसए में, वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। और ये स्ट्रैटेजी भी मैं एक्सप्लेन करूंगा किस तरह मैं खुद Amazon FBA USA में प्रोडक्ट सेल करता हूं और अराउंड $9000 पर मंथ अर्न करता हूं। पर उससे पहले मैं आपको स्टेप्स एंड डॉक्यूमेंटेशन के बारे में एक्सप्लेन करूंगा किस तरह आपके बिजनेस आप अमेजॉन यूएसए में स्टार्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको अमेजॉन यूएसए में सेल करना है तो टू टाइप्स में कर सकते हैं इंडिया में रहकर। तो बेसिकली इंडिया से जो इंडिविजुअल आपका आईडी कार्ड रहता है, पैन कार्ड और आधार कार्ड, उससे भी आप रजिस्टर कर सकते हैं, वरना आपको एलएलसी लेना पड़ेगा। एलएलसी लेंगे तो एलएलसी से आपको अमेजॉन यूएसए में भी बैंक अकाउंट मिल जाएगा, जहां पर आप आपका अमाउंट और आपका पेमेंट रिसीव कर सकते हैं। पर अगर आप इंडिविजुअल करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में, जो इंडियन बैंक अकाउंट है ना, वहां पर अमेजॉन डिसबर्स करेंगे, पर उसका अराउंड टू परसेंटेज फीस लगेगा। पर इनिशियल स्टेज में मैं यही सजेस्ट करता हूँ आपको एलएलसी लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप स्टार्ट करने जा रहे हैं तो एज ए इंडिविजुअल आप स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि अमेजॉन में कोई सेपरेट आपको टैक्स रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं है, जैसा इंडिया है। इंडिया में आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन लेना है, पर यूएसए में उस तरह नहीं है। तो जब आपका रेवेन्यू इंक्रीज होगा तब आप एलएलसी ले सकते हैं। पर अगेन अगर आप स्टार्टिंग से ही एलएलसी लेना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, पर एलएलसी लेने के लिए अराउंड forty to fifty thousand spend करना पड़ेगा आपको इनिशियली। तो आपके बजट के हिसाब से, आपका रिसोर्सेज के हिसाब से आपको डिसाइड करना है। और एक चीज क्या है कि अमेजॉन यूएसए में अराउंड थर्टी नाइन डॉलर्स हर महीने आपको पे करना होगा, तो वो एक एक्स्ट्रा कॉस्ट रहेगा, क्योंकि इंडिया में आपको कोई उस तरह मंथली चार्जेस नहीं है, कंप्लीटली फ्री है। तो अमेजॉन यूएसए में बेसिकली टू टाइप्स रहता है, इंडिविजुअल और प्रोफेशनल। तो प्रोफेशनल में ही आप fba यूज़ कर सकते हैं। अगेन आपको प्रोफेशनली ही जाना होगा, तो आपको थर्टी नाइन डॉलर्स पर मंथ के लिए पे करना ही होगा अमेजॉन यूएसए में अगर आपको स्टार्ट करना है तो। इंडिया में उस तरह कुछ नहीं है, स्टार्टिंग से ही आपको प्रोफेशनल अकाउंट मिल जाएगा और उसका कोई मंथली चार्जेस भी नहीं रहता है। तो ये डॉक्यूमेंटेशन है। एलएलसी लेने के लिए आप खुद अप्लाई नहीं कर सकते, आपको थर्ड पार्टी सर्विस लेना ही पड़ेगा एलएलसी के लिए। तो basic documents, ID card, address proof of सब कुछ पूछते हैं। तो बेसिकली आपका जो कंपनी है ना यूएसए में रजिस्टर हो जाएगा। यूएसए में आपको एक यूनिक एड्रेस भी लेना होगा, उसका और थोड़ा एक्स्ट्रा चार्जेस लगेगा थर्ड पार्टी से। तो उस तरह मतलब आपका अप्रोच रख सकते हैं, चाहे तो एलएलसी या इंडिविजुअल। अगेन अगर मुझे पूछते हैं तो मैं तो मैं आपको यही सजेस्ट करता हूँ कि आप एज ए इंडिविजुअल अपना सेलर अकाउंट यूएसए में ओपन कर सकते हैं, पर आपको थर्टी नाइन डॉलर्स पर मंथ के लिए पे करना ही होगा। और दोस्तों शिपिंग, अगर आप अलीबाबा सप्लायर से सोर्स कर रहे हैं आपके प्रोडक्ट और डायरेक्टली Amazon FBA का वेयरहाउस में आप सेंड कर रहे हैं, तो आपको सेपरेट कोई रजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जैसे इंडिया में आईसी रजिस्ट्रेशन लेना है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कोड रजिस्ट्रेशन, वो लेने की ज़रूरत नहीं है। पर अगेन अगर आप इंडिया का मैन्युफैक्चर या इंडिया का इंडिया का सप्लायर से ये Amazon FBA warehouse आप सेंड करना चाह रहे हैं तो आपको आईसी रजिस्ट्रेशन लेना है और आपको एडी कोड का रजिस्ट्रेशन भी करना है। वो आपको आपके बैंक से मिल जाएगा, जिस बैंक से आपका करंट अकाउंट रजिस्टर्ड है, करंट बैंक अकाउंट, तो वहाँ पर एडी कोड आपको मिल जाएगा, वो चाहिए।
और आई आई सी रजिस्ट्रेशन भी चाहिए और आपको पोर्ट पे भी रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिस पोर्ट से आप सेंड करना चाह रहे हैं, एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं Amazon FBA वेयरहाउस को। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है। बाकी जितना भी प्रोसेस है जैसे कि सेलर अकाउंट मतलब अकाउंट ओवरव्यू जो मैनेज करना और लिस्टिंग क्रिएट करना, एडवर्टाइजमेंट कैंपेन क्रिएट करना, बिल्कुल सिमिलर है यूएसए और इंडियन मार्केट प्लेस में। तो मेरा एक्सपीरियंस बताता हूँ। जब मैंने डिसाइड किया था कि मैं Amazon FBA करूँगा, मुझे पहले यही ख्याल आया था कि मैं अमेज़न यूएसए में स्टार्ट करूँगा। फिर मैंने कैलकुलेट किया सबसे पहले कि कितना इनकम बनेगा अगर मुझे लॉजिकली करना है, वहाँ पर मुझे डिसाइड करना पड़ा। तो बेसिकली वो मैं अब एक्सप्लेन करता हूँ कि कितना आपको बजट चाहिए। कुछ लोग आपको कहते हैं कि इतना बजट से स्टार्ट कर सकते हैं, पर आपको लॉजिकली आपको डिसीजन लेना होगा, उसके लिए मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। तो एटलीस्ट आपको फाइव टू सिक्स लैक्स आपको चाहिए इंडियन रुपीज में अगर आपको अमेजॉन यूएसए में करना है। तो इसीलिए आपको रिसोर्सेस के हिसाब से आपको आपका बिजनेस पिक करना है। मैंने पहले भी एक बार वीडियो बनाया था अमेजॉन यूएसए या और अमेजॉन इंडिया में कौन सा आपको पिक करना है। देखो मैं दोनों मार्केट प्लेस में सेल करता हूँ और मेरा कई सारा क्लाइंट्स है जो अमेजॉन यूएसए में भी सेल करते हैं, इंडिया में भी करते हैं और उसके साथ कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूएई मार्केट प्लेस में भी सेल करते हैं। तो उसी एक्सपीरियंस के साथ मैं कह रहा हूँ। और जैसे मैंने पहले कह, कह रहा था कि मैंने यूएसए में ही डिसाइड किया था मैं सेल करने के लिए, क्योंकि मेरे पास उतना बजट नहीं था। फिर मैंने अमेजॉन इंडिया से किया और मेरा जो सेलर अकाउंट में मैं ज़्यादा अर्न करता हूँ वो इंडियन मार्केट प्लेस ही है, क्योंकि इंडियन मार्केट प्लेस में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा है। ऑफकोर्स सबसे बड़ा मार्केट प्लेस अमेजॉन यूएसए ही है अभी तक आज की डेट में भी, पर पॉपुलेशन और अपॉर्चुनिटी भी आपको देखना है आपके रिसोर्सेज के हिसाब से कौन सा आपको बेहतर रहेगा, उसके ऊपर आपको डिसाइड करना है। क्योंकि इंडिया में क्या है कि अराउंड फिफ्टी परसेंटेज इंटरनेट यूजर्स है, मैंने कई बार कहा है मेरा यूट्यूब वीडियो में जो टोटल पॉपुलेशन का, पर यूएसए में अराउंड नाइन्टी परसेंटेज मतलब इंटरनेट यूजर्स है टोटल पॉपुलेशन का, और इंडिया में अराउंड twenty five percentage e commerce sales होता है। तो आप सोच के देख सकते हैं इवन फाइव परसेंटेज अगर इंक्रीज होता है तो बहुत ज्यादा डिमांड है। Of course return rate somewhere around अभी सेवन परसेंटेज है इंडिया में और यूएसए में अराउंड टू परसेंटेज है। तो ऑफकोर्स थोड़ा इंक्रीज है, पर फिर भी प्रॉफिटेबल ही है। जितना भी कैटेगरीज में जितना भी सेलर सेल कर रहे हैं ऑब्वियस उनके प्रॉफिट के बिना वो सेल नहीं करते हैं। तो इसीलिए जो भी मुझे पूछते हैं कि इंडियन मार्केट प्लेस बेहतर है, यूएसए मार्केट प्लेस में बेहतर है, तो मैं यही सजेस्ट करता हूँ कि आपके रिसोर्सेस के हिसाब से आपको पिक करना होगा। और इंडियन मार्केट प्लेस में पोटेंशियल है, अगर फ्यूचर अगर मैं कहूँ तो इंडियन मार्केट प्लेस ही है, क्योंकि इंटरनेट यूजर्स कम है इसीलिए उतना डिमांड कम दिख रहा है, पर ओवर द ईयर्स वो ड्रास्टिकली इंक्रीज होगा। तो उसको कैपिटलाइज करने के लिए और उसको फुलफिल करने के लिए न्यू सेलर्स को स्टेप अप होना ही है। तो उस हिसाब से अगर आपके पास फाइव टू सिक्स लैक्स है तब आप देख सकते हैं, सोच सकते हैं यूएसए में करने के लिए, क्योंकि यूएसए में ना सिर्फ आपको यूनिट का कॉस्ट, शिपिंग का कॉस्ट और एडवर्टाइजमेंट का कॉस्ट और ऑफकोर्स थर्टी नाइन डॉलर्स जो पे करना है वो, और एलएलसी क्रिएट करने के लिए around five forty to fifty thousand लगता है और उसका भी ईयरली कॉम्प्लायंसेस रहता है, उसके लिए भी आपको सेपरेट चार्जेस करना है। पर उसके अलावा मार्केटिंग बजट भी आपको रखना है, क्योंकि जो लोगों से आप कॉम्पीट कर रहे हैं अमेजॉन यूएसए में वो लिटरली शार्क्स है, मतलब वो प्रोडक्ट लॉन्च करते ही within one to two weeks में फिफ्टी हंड्रेड रिव्यूज़ ले आ सकते हैं इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग चला के। उतने हद तक उनके पास मार्केटिंग नॉलेज भी है और बजट भी है। तो जब आप उतना नॉलेज और रिसोर्सेस बजट आप प्रोसेस करते हैं, तब उनके साथ आप, आप कॉम्पीट कर सकते हैं, वरना वो ऐसा हो जाएगा मतलब गन के फाइट में लकड़ी पकड़ के जाने जैसा हो जाएगा। तो इसीलिए वो चीज़ भी आपको कंसिडर करना है। मेरे क्लाइंट्स को भी मैं वही कह, कहता हूँ, जब आपके पास इनफ रिसोर्सेस है और उतना मार्केटिंग आप कर सकते हैं, मेहनत लगा सकते हैं, क्योंकि कांटेक्ट करना, मार्केटिंग चलाना फेसबुक के थ्रू, गिव अवे के थ्रू ज़्यादा स्पेंड करना पड़ता है सेल्स वेलोसिटी मैच करने के लिए। आपको literally hundred, two hundred, even three hundred units without profit आपको सेल करना है प्रोडक्ट को फर्स्ट पेज पे लाने के लिए। उस हद तक आप स्पेंड कर सकते हैं, तभी आपको यूएसए में उन कॉम्पिटिटर्स के साथ कॉम्पीट करना है, वरना आपके लिए बेहतर इंडियन मार्केट प्लेस रहेगा। अगेन मैं फिर से वही कहता हूँ कि आपके रिसोर्सेस आप देख लीजिए, फिर आपका अप्रोच किए। मैंने भी वैसा ही किया था, इसीलिए मैं इतना जर्नी तक मतलब ऑलमोस्ट सेवन ईयर्स तक मैं ecommerce में सर्वाइव कर पाया हूँ और उसी के साथ सेवन फिगर का रेवेन्यू जनरेट कर पाया हूँ। और uh, मेरा जर्नी तो आप देख चुके हैं मेरे यूट्यूब चैनल के थ्रू। तो ये रहा मेरा एक्सपीरियंस। और जैसा मैंने पहले कहा किस तरह मैं अमेजॉन यूएसए के थ्रू अर्न कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने पहले जब मैंने इन्वेस्टमेंट कैलकुलेट किया, जो मेरे पास इन्वेस्टमेंट नहीं था अमेजॉन यूएसए में स्टार्ट करने के लिए, तो मैंने अमेजॉन इंडिया से स्टार्ट किया। पर उसके कई सालों के बाद मैंने अमेजॉन यूएसए में भी स्टार्ट किया। मैंने एक पार्टनर किया एक मैन्युफैक्चरर के साथ जो एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट बनाता है, जो सिर्फ इंडिया में मैन्युफैक्चर होता है। वो एक कुछ अलग टाइप का कॉफ़ी पाउडर है। वो प्रोडक्ट मैं मार्केटिंग हैंडल करता हूँ सेलर अकाउंट में, और वो मैन्युफैक्चरर है बेसिकली, वो शिप करते हैं प्रोडक्ट amazon FBA वेयरहाउस में। तो उस तरह आप कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट है या अगर आपके पहचान में कोई एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट जो सेल कर रहा है वो बहुत ही डिमांड है अमेजॉन यूएसए में, और अमेजॉन के कॉम्पिटिटर्स, अमेजॉन के सेलर्स जो अमेजॉन में रिसाइड होते हैं वो सेल नहीं कर पाते हैं, तब आप करना बेहतर रहेगा। मेरा सजेशन यही रहेगा। अगर आप सिर्फ प्राइवेट लेबलिंग ही करना चाहते हैं जो अमेजॉन के यूएसए के बेस्ड सेलर्स भी कर सकते हैं, तब आपको कॉम्पिटिशन, मार्केटिंग बजट वो सब कुछ अलग से सोचना होगा और उतना रिसोर्सेस प्रोसेस करना होगा उनसे कॉम्पीट करने के लिए। अगर आप एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं जो अमेजॉन के सेलर्स, अमेजॉन में रेजिडेंट सेलर्स कर ही नहीं सकते हैं, तो आपको एक अनफेयर एडवांटेज मिल जाएगा और आप आसानी से कॉम्पीट भी कर सकते हैं और आपके प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं। उसके लिए अगेन आपको आईसी रजिस्ट्रेशन लेना है, एक्सपोर्ट करना है, बेसिकली इंडिया से आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो वो प्रोसेस रहेगा। तो एज ए इंडिविजुअल आप कर सकते हैं और as a company registered India में उस तरह भी कर सकते हैं, तो वो कंप्लीट एक्सपोर्ट हो जाएगा, एक्सपोर्ट बिजनेस हो जाएगा। पर अगेन amazon FBA का ही इस्तेमाल कर सकते हैं आप। आपकी सारा प्रोडक्ट्स amazon FBA warehouses जो अमेरिका में है, आप वहां पर सेंड करके आप अमेजॉन के कस्टमर्स, अमेजॉन यूएसए के कस्टमर्स को सेल कर सकते हैं। तो ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है। तो दोस्तों अगर आप 2024 में amazon FBA करना चाह रहे हैं तो आपको कुछ चीज़ें आपको जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके ऊपर ही मैंने कंप्लीट एक वीडियो बनाया है, वो आप यहाँ पर क्लिक करके चेकआउट कर सकते हैं और सारा मेरा रिसोर्सेस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, चेकआउट कीजिए। मुझे INSTAGRAM और सोशल मीडिया में फॉलो कीजिए। तो बस धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलेंगे।